दोस्तों, अगर आप अपने iphone में लॉक स्क्रीन पर कंट्रोल सेंटर को डिसेबल करना चाहते हैं ताकि जब आपका iphone लॉक हो तो फिर कंट्रोल सेंटर ये इस टाइप से ना खुले, तो इसको आप कैसे करेंगे? इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले चले जाना है अपने iphone की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको करना है नीचे की ओर स्क्रॉल। नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर एक ऑप्शन दिखेगा फेस आईडी एंड पासकोड का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना पासकोड जो है वो डाल देना है। पासकोड डालते ही इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको करना है नीचे की ओर स्क्रॉल। नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको यहाँ पे दिखाएगा अलाउ एक्सेस व्हेन लॉक्ड का एक सेक्शन। यहाँ पे आपको कंट्रोल सेंटर का एक ऑप्शन दिखा देगा, इसको क्लिक करके बंद कर दीजिए। आपकी, आपके में अब जो है कंट्रोल सेंटर लॉक स्क्रीन पर नहीं ओपन होगा। फॉर एग्जाम्पल हम आपको आ, दिखा देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम कर रहे हैं, आप देख सकते हैं नहीं ओपन हो रहा है। अब अनलॉक हो गया, अब ओपन हो जाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।